ओम। प्रिय विद्यार्थियों, संस्कृत की इस कक्षा में आप सबका स्वागत है। आज हम नवम पाठ बुद्धिमान गोपाल कह बुद्धिमान ग्वाला इसका अध्ययन करने जा रहे हैं। बुद्धिमान गोपाल का बुद्धिमान ग्वाला, तो बुद्धिमान इसमें विशेषण है, गोपाल का विशेष्य है। एक चित्रकार आसीत, एक चित्रकार था। एक चित्रकार आसीत, एक चित्रकार था। चित्र निर्माणे तस्य अतीव रुचि आसीत, चित्र बनाने में उसकी बहुत रुचि थी। चित्र निर्माणे चित्र बनाने में, सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप है ये। तस्य उसकी, तस्य उसकी, तत्सब षष्ठी विभक्ति एक वचन, उसकी अतीव रुचि आसीत, बहुत रुचि थी। यत्र यत्र सः शोभनानि दृश्यानि पश्यति स्म, जहाँ जहाँ वह सुंदर दृश्यों को देखता था। शोभनानि दृश्यानि, शोभनानि विशेषण शब्द है, दृश्यानि विशेष शब्द है। तो जहाँ जहाँ वह सुंदर दृश्यों को देखता था, तत्र तत्र सः चित्र निर्माणं करोति स्म, वहाँ वहाँ वह चित्र निर्माण करता था। वहाँ वहाँ वह चित्र निर्माण करता था। यत्र यत्र सः शोभनानि दृश्यानि पश्यति स्म, जहाँ जहाँ वह सुंदर दृश्यों को देखता था, तत्र तत्र वहाँ वहाँ स वह चित्र निर्माणं करोति स्म, चित्र निर्माण करता था। एकदा स नगरात् बहिः अगच्छत्, एक बार वह नगर से बाहर गया। एकदा सः नगरात् बहिः अगच्छत्, एक बार वह नगर से बाहर गया। यहाँ बहि शब्द दिया, बहि के योग में पंचमी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, तो नगरात में पंचमी विभक्ति है। तो तत्र पर्वतानां पृष्ठतः सूर्यस्य स्वर्णरश्मियः वातावरणं स्वर्णमयं कुर्वन्ति स्म। वहाँ पर्वतों के पीछे से, पृष्ठात पीछे से, सूर्यस्य सूर्य की स्वर्ण रश्मियाँ, स्वर्ण स्वर्ण रश्मियाँ सुनहरी किरणें वातावरण को, वातावरणम वातावरण को स्वर्णमयम सुनहरा कुर्वन्ति स्म कर रही थी। तत्तर वहाँ पर्वतानां पर्वतों के पृष्ठात पीछे से सूर्यस्य सूर्य की स्वर्ण रश्मियाँ सुनहरी किरणें वातावरण को सुनहरा कर रही थी। एतत् शोभनं दृश्यं दृष्ट्वा स पर्वत प्रदेशम् आरुह्य चित्र निर्माणं प्रारभत। एतत् शोभनं दृश्यं दृष्ट्वा इस सुंदर दृश्य को देखकर, एतत् इस शोभनम सुंदर दृश्यम दृश्य को दृष्ट्वा देखकर स पर्वत प्रदेशम वह उसने पर्वत के ऊपर, सह उसने पर्वत के ऊपर आरूह्य चढ़कर चित्र निर्माणम प्रारभत, चित्र बनाना शुरू किया। चित्र निर्माणम प्रारभत, चित्र बनाना शुरू किया। यदा चित्रम पूर्णम अभवत, जब चित्र पूरा हुआ, यदा चित्रम पूर्णम अभवत, जब चित्र पूरा हुआ, तदा सह, तब वह कदाचित कभी वामतः बाईं ओर से, कदाचित दक्षिणतः कभी दाईं ओर से, अनेक बारम अनेक बार चित्रम अपश्यत, चित्र को देखने लगा। यदा चित्रम पूर्णम अभवत, जब चित्र पूरा हुआ, तदा तब सह वह कदाचित वामतः कभी बाईं ओर से, कदा कदाचित दक्षिणतः कभी दाईं ओर से, अनेक बारम अनेक बार चित्रम अपश्यत, चित्र को देखने लगा। तस्मिन् लीन सह स्वस्थितिं विस्मृतवान, उसमें लीन होकर वह अपनी स्थिति भूल गया। तस्मिन् लीन उसमें लीन होकर सह वह स्वस्थितिम अपनी स्थिति विस्मृतवान भूल गया। उसमें लीन होकर वह अपनी स्थिति भूल गया। उसमें लीन होकर वह अपनी स्थिति भूल गया। तस्मिन् लीन उसमें लीन होकर सह वह स्वस्थितिम अपनी स्थिति विस्मृतवान भूल गया। तो विस्मृतवान में वी उपसर्ग स्मृ धातु और क्तवतु प्रत्यय है। आगे अगला पैरा, तत्र एकः गोपालकः धेनुचारयति स्म, वहाँ एक ग्वाला गाय चरा रहा था। वहाँ एक ग्वाला, तत्र एकः गोपालकः धेनुचारयति स्म, वहाँ एक ग्वाला गाय चरा रहा था। सः तम चित्रकारम पर्वतस्य कोणे स्थितम अपश्यत, उसने उस चित्रकार को पर्वत के कोने पर खड़ा देखा। सः उसने तम चित्रकारम उस चित्रकार को पर्वतस्य कोणे स्थितम अपश्यत, पर्वत के किनारे खड़ा देखा। गोपाल का अचिंत्यत, ग्वाला सोचने लगा। गोपाल का अचिंत्यत, ग्वाला सोचने लगा, यदि एषः चित्रकारः यह चित्रकार एकम अपि पदम एक भी कदम, एकम अपि पदम एक भी कदम पृष्ठतः चलती पीछे चलता है, पृष्ठतः पृष्ठतः का अर्थ होता है पीछे, चलती का अर्थ चलता है, ताहिर तो पर्वतात् नीचे पतिष्यति पर्वत के नीचे गिर जाएगा। यदि एषः चित्रकार यह चित्रकार एकम अपि पदम एक भी कदम पृष्ठतः चलती पीछे चलता है, ताहिर तो पर्वतात् नीचे पतिष्यति पर्वत से नीचे गिर जाएगा। यदि सह चित्रकारम आह्वयति यदि वह चित्रकार को बुलाता है, यदि वह चित्रकार को बुलाता है, तदा अपि ध्यान भंगनेन सह पतिष्यति, तब भी, तदापि तब भी ध्यान टूट जाने से या ध्यान भंग होने से सह पतिष्यति वह गिर जाएगा। तदा किम करणीयम, तब क्या करना चाहिए? तदा किम करणीयम, तब क्या करना चाहिए? सहसा किंचित विचार्य स पर्वतस्य ऊपरी अगच्छत, अचानक कुछ विचार कर वह पर्वत के ऊपर गया। सहसा अचानक किंचित विचार्य कुछ विचार कर वह पर्वतस्य ऊपरी अगच्छत, वह पर्वत के ऊपर गया। सहसा अचानक किंचित विचार्य कुछ विचार कर सह वह पर्वतस्य ऊपरी अगच्छत, पर्वत के ऊपर गया। तत्सुंदरम चित्रम छिन्नम कर्तुम प्रारभत, उस सुंदर चित्र को फाड़ना शुरू किया। तत्सुंदरम चित्रम छिन्नम कर्तुम प्रारभत, उस सुंदर चित्र को छिन्नम करता फाड़ना प्रारभत कर्तुम फाड़ना शुरू किया। एतत् दृष्ट्वा चित्रकारः क्रोधित भूत्वा गोपालकं प्रति अधावत। एतत् दृष्ट्वा इसको देखकर, इसको देखकर या यह देखकर चित्रकार, चित्रकार क्रोधित भूत्वा क्रोधित होकर, भूत्वा होकर, भू धातु का प्रत्यय होकर गोपालकम प्रति अधावत ग्वाले की ओर दौड़ा। एतत् दृष्ट्वा यह देखकर चित्रकारः चित्रकार क्रोधित भूत्वा क्रोधित होकर गोपालकम प्रति अधावत ग्वाले की ओर दौड़ा। तो प्रति के योग में जो है द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है यहाँ पर, तो प्रति योग, योग में गोपालकम में द्वितीय विभक्ति का प्रयोग हुआ है, तो प्रति के योग में हमेशा द्वितीय विभक्ति का ही प्रयोग किया जाता है। आगे गोपाल का अकथ्यत, ग्वाले ने कहा, ग्वाले ने कहा मया तब चित्रम छिन्नम कर छिन्नम परंतु तब जीवनम रक्षितम। मया मेरे द्वारा तब चित्रम छिन्नम कर्तुम तुम्हारा चित्र फाड़ा गया, परंतु तब जीवनम रक्षितम परंतु तुम्हारे जीवन की रक्षा की। मया मेरे द्वारा तब चित्रम तुम्हारा चित्र छिन्नम कर छिन्नम फाड़ा गया, परंतु तुम्हारे जीवन, तब का अर्थ होता है तुम्हारे जीवन की रक्षा की। इदम ज्ञात्वा चित्रकारः गोपाल गोपालकस्य धन्यवादम अकरोत्। इदम ज्ञात्वा यह जानकर चित्रकार ने ग्वाले का धन्यवाद किया। इदम ज्ञात्वा यह जानकर चित्रकारः चित्रकार ने गोपालकस्य ग्वाले का धन्यवादम धन्यवाद अकरोत् किया।
गोपालकस्य विवेकेन चित्रकारस्य जीवनं रक्षितम् अभवत्। ग्वाले के ज्ञान से ही, ग्वाले के ज्ञान से चित्रकारस्य, चित्रकार के जीवन की रक्षा हुई। ग्वाले के, गोपालकस्य का अर्थ होता ग्वाले के ज्ञान से, ज्ञान से चित्रकार के जीवन की रक्षा हुई। चित्रकार के जीवन की रक्षा हुई। अभवत में भू धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन। तो इसी प्रकार से ये पाठ जो था इसकी आपको मैंने व्याख्या इस वीडियो के माध्यम से समझाई। तो आज की वीडियो में इतना ही। तो आप सबका धन्यवाद। इति ओम।